रमशकार रफ्तार मीडिया देखना शुरू कर चुके हैं आप आपके साथ मैं हूराहुल कुमार और इस बुलिटिन में अपने के तमाम अपडेट्स पर नज़ो डालेंगे राष्टुबादी कॉंग्रेस पार्टी की 25 वी वर्षगार्ट पर पार्टी के अध्यक्ष शरत पवार ने एक बड़ी राज़नीती घोशना किया है शरत पवार ने अपनी बेटी सुप्रिया सुले और वाइश टेता प्रफुल पटेल को पार्टी का नए कारेकारिया ध्यक्ष नामत किया है बता दे कि सुप्रिया सुले महराष्ट्र पंजाब और हर्याना में आगामी राज्य चुनावों की प्रभारी भी होंगी तो कहीं ने कहीं एनसीपी के लिए एक एतिहासिक दिन हुआ है सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे बड़ी बात यह है कि शरत पवार ने अपनी बेटी सुप्रिया सुले को एहम जिम्मदारी दिये तो एक लंबे समय के बात चेहरों में बदलाव देखना को मिल रहा है जिम्मदारियों में बदलाव देखना को मिल रहा है भी कुछ दिनों पहले ही लागतार नसीपी मे इस बात को लेकर सवाल उठ रहे थे कि अब अगला अध्यक्ष कौन होगा जुस बीच शरत परवार ने स्तीफे की पेशकस भी कर दी थी लेकिन उन्होंने अपना स्तीफा जो है वापस लिया वापस से अध्यक्ष पत पर पहुंचे और अब जो बड़ी ख़बर सामने आ रह पच्छिस वास्त अपना दिवस और इतनी महत्पून गुशना अज पवार साब ने की पार्टी को आज दो कार्य देख्ष मिले सुपरिया ताई और परफुल पटेल साब के रूप में पार्टी के सभी कारे करता बहुत उत्साहित हैं अभी तक पवार साब का तजरुबा अमारे का मारा था अब मुझे लगता है कि युवाओ का उर्जा सुपरिया ताई और परफुल पटेल साब की उर्जा और कचुरुबा अब अंग देनों को मिलने वाला है तो खुशी का माहूल है और हम सब लोग बहुत ही एक्साइटेड है आने वाले समय में दोजार चोबिस विदान सभा लोकसभा का चुनावारा है और मुझे लगता है कि उस द्रिश्टी से यह निर्ने राश्वादी कॉंग्रेस पार्टी के लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है संगठन में हम अभी भी बहुत मजबूती से हैं मुझे लगता है इन दोनों कारे देख्ष के नित्रत में राश्वादी कॉंग्रेस पार्टी और ज्यादा मजबूती से आगे बढ़े है वह सो समझ के आप लोग ने देखा ही होगा दी गई है हमें पुरे व लोगा एंसिपिका